मध्य भारत के महाराष्टर के नाकपूर शहर में आने वाले महाराजबाग प्राणी संग्राले यह 127 वर्ष पुराना है यहाँ पर हर एक प्रदेश के बाहर से आने वाले लोग एक बार अवश्य इस महाराजबाग प्राणी संग्राले को भेट देते हैं फिलाल के दिनों में चल रहे कोरोना वाइरस की महामारी ने वन्ने जियों को भी नहीं छोड़ा है अमेरिका के एक प्राणी संग्राले में एक शेर को कोरोना वाइरस होने की खबर सामने आई है उस शेर के साथ रहने वाले और अन्य तीन शेरों को सूखी खासी होने का आवाल सामने आया है इस कारण वीच्वके वेटरनरी डॉक्टर सक्ते में आ गए संपूर्ण भारत इस समय लोगडाम की स्तिती से गुजर रहा है ऐसे में इस महामारी से प्राणियों को बचाने के लिए महाराजबाग दू में वनन्य प्राणियों के लिए सैनिताइजर किया जा रहा है कॉरोना वाइरस COVID-19 का फैला रोकने के लिए सैनिताइजर मशीन त्वारा इसका छिटकाउ पूरे महाराजबाग परिसर में और उनके पिंजरों में वन्य प्राणियों तथा सड़कों पर सैनिटाइजर किया जा रहा है। ऐसी जानकारी धू के व्यवस्तापक डॉक्टर बावस करने दी है। इस प्राणी संग्राले की स्टाफ ना सन 1847 में हुई थी। सभी वन्य प्राणियों को अलग-अलग पिंजरे में रख कर कोरंटाइन भी किया जा रहा है। नाालों के और साबन देखकें फिर अपन अंधा ले रहें उनको kingdom . जो खाना है जानमआ का उस खाने को भी अपन जो भी रोज खाना आ रहा हैं। और फिर जो खाना आ राय है। उसको अंपन सब जितना भी खाना है वो सब गरम पानी से उसको भी भू रहां। अच्छा उसके अलावा फिर लोगों को जब साफसपई के लिए या खाना देने के लिए जब जानवरों के पिंजरे के पास जा रहे हैं तो जानवरों को अपन दुसरे पिंजरे में लेके फिर उसको खाना दे रहे हैं और उसके पास से डिस्टन्स मेंटेन करने कर रहे हैं उसके लिए तो फिर अपन उनके पिंजरे में जितने भी बड़े बाड़े हैं, उनमें अपन ने चुना पूरा डाल दिया है, ताके उसमें जो भी जाम स्वायरस है वो सब मर जाए, उसके अलावा अपन जब जो खाली करके प्राणियों को दुसरे साइड में लेके, अपन उनके पिंजरे में डिसिंफेक्शन भी कर रहा है, कोर्सलिन के इस्तिमाल करके.